15 दिसंबर से अंशन पर बैठे दलित बुजुर्ग की मौत पुलिस जबरदस्ती उठा ले गई बोडी मुरादवाद के SSP कार्याले पर आज उस समय खासा हंगामा खड़ा हो गया जब अंशन पर बैठे एक दलित बुजुर्ग की मौत के बाद परिजनों ने बोडी कार्याले के गेट पर रग दी बुजुर्ग 15 दिसंबर से अपने घर में ही अंशन पर बैठा हुआ था परिजनों का आरोपे की उनकी जमीन पर एक पुलिस कर्मी ने जबदस्ती कबजा कर लिया था जिसे वापस दिलाने के लिए लंबे समय से जिला पेशाशन से गुहात लगाता आ रहा था नयायना मिलने से परेशान होकर शेर सिंग नाम का बुजुर्ग 15 दिसंबर से अपने घर पर अंशन पर बैठ गया था जिसके बाद उसकी पतनी लीलबती ही उसके बाद से डीम काराले के चक्कल लगा रही थी और आज बुजुर्ग शेर सिंग ने दम तोड़ दिया पीडित परिजनों ने मिर्टक की बोड़ी SSP का रहले के गेट पर लाकर रख दी जिसके बाद पुलिस बिभाग में हड़कब मज गया पुलिस अधिकारी और पुलिस कारीमों ने जबदस्ती बोड़ी हटाने की कोशिश की तो हंगामा खड़ा हो गया पुलिस ने खाकी का रौब दिखाते वाद जबदस्ती बोड़ी को लेकर दोनों तरफ से खीचातानी शुरू हो गई मुरादबाद पुलिस के अधिकारियों की मानकता उस समय मर गई जब पीडित परिजनों को धक्के देकर गालियों में टूस लिया गया और उन्हें गंदी गंदी गाली देनी शुरू कर दी इस बीच एस पे दिहाद भी मीडिया करीमे उपर बरसते हुए कैमरे में कैद हुए हैं कि अरे मेरे लील बती नाम है सब मेरे पती है मेरे पती ने पंदरह तालिक पाई बैटे धी मिरी गाहों में गवर पाई बैटे अब जमील यह ने पने तीन बीगा कुछ ना दिया मेरी जमीन गई तो मेरा जी का होगा रख्शा चला रहे हाथ का है क्या हुआ अब यह एक ही खतम हो के लहीं खुले कोई में लेका गई कि मिझे कुछ तो इंशाप देम है में कुछ इंशाप देम है तियम सामने कही में तुझे दिवाल पे लिखके देदू पंदर सारिक से अंशन पर बैठे देख लो कमर में चिपक गिया मैं लाइं हूं अद्री में पुलिस उद्य प्लीस में अदमें को मेरे बाल को मुणा है कि मिनान दिया अरहर रक्सा चला करा है हाथ का जो हाथ सजा मैं बच्चे टेंगा और टीन चाल लड़के एक लड़की है किसा दोड़े पड़ते हैं माल इसका उनका जो सब्सक्राइब करक्ती अभी जो एक मुर्ध संग्य है किसे सिङ्ञ फेसेंग नाम का बेड कि बितो जिसनी made 65 साल है कि पुलीस ले का हाई थी साथ में क्म बृत वस्ता हा आपको ड़ता है कैसे इसके ड्रаздि हुई इ기로 तो घरवाले बताया थे कि पंदातारीकस उसने कुछ खाया नहीं है बताया था बागी पोस्माटम से पता लगेंगा सुछाइब